नमस्कार दोस्तों, मैं हूं डॉक्टर शिवशंकर पंडित, आपका मेरे चैनल में बहुत बहुत स्वागत है। दोस्तों आज हम बात करेंगे शरीर के TUMOR के बारे में तथा साथ ही साथ कुछ जानकारी दूंगा इस TUMOR को डिसॉल्व करने की टॉप होम्योपैथिक मेडिसिन जो आपके शरीर के गांठों से छुटकारा दिलाने के लिए काफ़ी बेहतर है। दोस्तों वीडियो को पूरा अवश्य देखें ताकि आप पूरी तरह समझ पाएँ। तो आइए समझते हैं। शरीर के किसी एक अंग में एक ही जगह मांस के अत्यधिक बढ़ जाने को TUMOR कहते हैं, गांठें कहते हैं। यह सूजन नहीं होता, वहाँ मांस का कुछ अंश बढ़ जाता है। इसमें कुछ TUMOR बेनाइन होते हैं, नॉन कैंसरस होते हैं या कुछ कैंसरस भी हो सकते हैं। आज हम बताएं कुछ ऐसे टॉप होम्योपैथिक मेडिसिन के बारे में जिसके सेवन से आप में सिस्ट की समस्या खत्म हो जाएगी तथा आपके शरीर से सभी प्रकार के TUMOR, गांठें, OVERGROWTH डिसॉल्व हो जाएंगे। दोस्तों TUMOR की सबसे पहली और नंबर वन मेडिसिन है कैलकेरिया फ्लोर। यह सभी प्रकार के गांठों के लिए सर्वोत्तम औषधि है, चाहे वो कैंसरस हो या नॉन कैंसरस। इसके सेवन से आपके शरीर की सभी गांठें आसानी से घुल जाएंगी तथा आप अपने TUMOR से छुटकारा भी पा लेंगे। इसकी ट्वेल्व एक्स पोटेंसी दिन में चार बार चार चार गोली गुनगुने पानी के साथ सेवन करें। दोस्तों इसकी अगली मेडिसिन ऐसे गांठों के लिए है जो मुलायम हो, सॉफ्ट हो, नरम हो तथा उनमें दर्द हो तो ऐसे TUMOR के लिए सबसे बेहतर औषधि है लेपिस एल्बस। इसकी सिक्स एक्स पोटेंसी दिन में तीन बार दो दो बूंद सेवन करने से ही आपके शरीर से मुलायम सॉफ्ट TUMOR गायब हो जाएंगे तथा इसके सेवन से आपकी गांठें कैंसर बनने से बच जाएंगी। TUMOR की अगली मेडिसिन ऐसे गांठों के लिए है जिनमें काफ़ी चर्बी हो, फैट हो, तो ऐसे गांठों को ख़त्म करने के लिए सबसे बेहतर तीन औषधि है ब्राइटा कार्ब, कलक्रिया कार्ब तथा फाइटोलक्का। इसके थर्टी परसेंट दिन में तीन बार दो दो बूंद सेवन करने से ही आपके शरीर की चर्बी वाले गांठें घुल जाएंगे तथा इसका लगातार पाँच से छः महीनों तक सेवन करने से ही आपके फैटी TUMOR जड़ से गायब हो जाएंगे। दोस्तों TUMOR की सबसे बेहतर औषधि ऐसे गांठों के लिए है जो काफ़ी कठोर हो, हार्ड हो एवं उसे छूने से पत्थर की भांति सख्त लगे तो ऐसे गांठों के लिए homeopathic medicine calcarea fluor, calcarea carb, conium तथा थूजा सर्वोत्तम है। इसके सेवन से शरीर की सख्त हार्ड TUMOR कुछ दिनों में धीरे धीरे गलने लगेंगी तथा इसका लगातार पाँच से छः महीने तक सेवन करने से ही आपकी सारी गांठें हंड्रेड परसेंट आपके शरीर से गायब हो जाएंगी। कोनियम, थूजा तथा कलक्रिया कार्ब थर्टी दिन में तीन बार दो दो बूंद सेवन करें तथा कलक्रिया फ्लोर ट्वेल्व एक्स दिन में चार बार चार चार गोली गुनगुने पानी के साथ सेवन करें।
दोस्तों, एक और स्थिति आती है जब आपके शरीर में सालों से TUMOR हो और वे गलते नहीं हों तथा उसे छूने से पत्थर की भांति कठोर लगे, तो ऐसे पुराने गांठों को ख़त्म करने के लिए बेहतर औषधि है कार्बो एनामिलिस तथा एस्कोफ्लोरिया नोडोसा। ये एंटी TUMOR औषधि है जिसके सेवन से आपके बरसों पुराने कठोर TUMOR आपके शरीर से गायब हो जाएंगे तथा आप अपने बहुत दिनों से परेशान TUMOR से छुटकारा भी पा लेंगे। कार्बो एनामिलिस थर्टी दिन में तीन बार दो दो बूंद सेवन करें तथा एस्कोफ्लोरिया नोडोसा मदर टिंचर दिन में तीन बार आधे कप गुनगुने पानी के साथ पंद्रह पंद्रह बूंद सेवन करें। दोस्तों, सिम्टम के अनुसार दवाइयाँ लगातार पाँच से छः महीनों तक अवश्य लें, जिससे आपके शरीर की सभी प्रकार के गांठें हंड्रेड परसेंट जड़ से गायब हो जाएं। दवाइयाँ आप अपने नज़दीकी होम्योपैथिक शॉप या ऑनलाइन शॉप से आसानी से प्राप्त कर सकते हैं। सभी दवाइयाँ सील पैक लें तथा अच्छे ब्रांड का ही लें। दोस्तों, अगर आप बहुत दिनों से किसी पुरानी बीमारी से परेशान हैं तथा वो ठीक नहीं हो रहा है तो कमेंट सेक्शन में अपने बीमारी के बारे में बताएं। अगले वीडियो में उस रोग की होम्योपैथिक मेडिसिन बताया जाएगा। धन्यवाद।